तो हम लोगों को अब यहाँ पर इस पेनिनसुला वाले भाग में, पेनिनसुलर इंडिया वाले भाग में जो नदियां बहती हैं उनके बारे में बात करनी है। तो यहाँ पर हम नदियों को दो भाग में डिवाइड करेंगे। एक हम बात करेंगे जो वो नदियां जो पश्चिम की ओर बहती हैं, यानी कि west flowing rivers, और वो नदियां जो हमारे पास ईस्ट की, पूर्व की तरफ बहती हैं, यानी कि east flowing rivers. West flowing rivers हमारे पास वो रिवर्स होती हैं, वो रिवर्स हैं जो बेसिकली ड्रेन हो रही हैं या गिर रही हैं कहां पर, Arabian sea में, यानी कि वो नदियां जो अरब सागर में गिर रही हैं, वो जाहिर सी बात है कौन सी रिवर्स हैं, west flowing rivers हैं। और ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स कहां पर गिरती हैं, बंगाल की खाड़ी में। अगर हम देखें तो ये हमारा पेनिनसुलर इंडिया है, इधर Arabian sea है, तो वेस्ट फ्लोइंग रिवर, और ये वेस्ट पार्ट है, ये ईस्ट पार्ट है, इधर पूर्व है, इधर पश्चिम है। वेस्ट फ्लोइंग रिवर जाके गिरेंगी अरब सागर में, और ईस्ट फ्लोइंग रिवर जो इधर की तरफ बह रही है वो गिरेंगी जाके हमारा यहाँ पर बंगाल की खाड़ी है, बे ऑफ बंगाल। ठीक है, तो हम लोग अब पहले west flowing rivers को डिस्कस कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट west flowing rivers कौन कौन सी हैं, उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स की कि कौन कौन सी हमारी इंपॉर्टेंट ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं। ठीक है, ठीक, ये हमारा इंडिया है। कुछ को हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। हम यहाँ जो शुरुआत करते हैं तो सबसे ऊपर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर एक नदी आ रही है बह के, रण ऑफ कच्छ में गिर जाती है, पश्चिम की तरफ बहने वाली नदी पेनिनसुलर इंडिया की पहली लूनी नदी है। पहले लोकेशन समझ लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। फिर एक और नदी यहाँ पर आती है जो ये कच्छ की खाड़ी है और ये खंबात की खाड़ी है, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। ये रिवर जाके गिरती है कच्छ की खाड़ी में। इस रिवर का नाम है west
West Banas.
Banas.
West Banas river, ये वाली नदी। इसके नीचे हमारे पास अगली नदी है जो आ रही है और यहाँ पर खंबाती खाड़ी में गिरती है, यह है Sabarmati.
खंबात की खाड़ी में ही गिरने वाली अगली नदी है
Mahi.
Sabarmati के बाद Mahi.
Mahi.
Mahi के बाद यहाँ पर आती है हमारी,
नर्मदा।
केवल लोकेशन और सीक्वेंस समझिए इसका, ठीक है। इससे क्या होगा ना, आपका सीक्वेंस क्लियर हो जाएगा। North to south sequence clear करने के लिए बना रहा हूं। नर्मदा के बाद यहीं पर हमारे पास आती है
ताप्ती।
तापी या ताप्ती। थोड़ा सा और नीचे चलेंगे तो यहाँ पर है तो वैसे बहुत सारी, लेकिन हम केवल इंपॉर्टेंट रिवर्स देख रहे हैं। दमन गंगा, दमन गंगा। फिर यहाँ पर हमारे पास एक नदी है जिसका नाम है मीठी नदी, ठीक। कोई खास नदी नहीं है, लेकिन एग्जाम में एक बार आया है सवाल, इसलिए मैं इसको बता रहा हूं आप लोगों को। मीठी नदी। तो यहाँ पर जो भी नदियां हम लोगों ने पढ़ी बेसिकली वो कहाँ पर है? Gujarat में। मीठी नदी आपका मुंबई में है और मुंबई है महाराष्ट्र में। इसके बाद अगली नदी आती है यहाँ पर
मांड मांडवी।
मांडव, मांडवी या मांडोवी, और इसी का दूसरा नाम है महादाई या महादेई नदी, ठीक है। मांडवी के साथ ही बिल्कुल बराबर में एक नदी है दूसरी,
जुआरी।
जुआरी जुआरी।
जुआरी। ये दोनों नदियां हैं आपकी
गोवा।
गोवा में। उसके बाद आती है एक नदी काली, ठीक है, काली, इसका नाम काली है और काली रिवर तो काली नदी। काली नदी के बाद अगली यहाँ पर है हमारे पास शरावती। देखिए इनके बीच में भी बहुत सारी नदियां हैं, लेकिन हम सारी नहीं तैयार कर सकते, हजारों नदियां हैं इंडिया में, तो इंपॉर्टेंट केवल शरावती। शरावती के बाद
भरत।
नेत्रावती। काली नदी से लेके नेत्रावती तक जो नदियां हैं ये हैं आपकी कर्नाटका में, कर्नाटका में। फिर यहाँ पर एक नदी है भरतपुझा, भरतपुझा नदी। भरतपुझा नदी के बाद यहाँ पर हमारे पास वेम्बनाड लेक है और यहाँ पर नदी आ रही है पेरियार।
पेरियार।
और पेरियार के बाद यहाँ पर एक और नदी है
अलपुजा।
पंबा।
मुवत्तुपुझा।
मुवत्तुपुझा हाँ।
अलप्पुझा तो शहर है, यहाँ पर अलप्पुझा या अलेप्पी, मुवत्तुपुझा, ठीक है। मुवत्तुपुझा भी आपका वेम्बनाड लेक पर ही गिरती है, मुवत्तुपुझा भी वेम्बनाड लेक पर ही आपकी गिरती है, और जो दूसरी वाली है वो भी वेम्बनाड लेक पर ही गिरती है। ये आपकी इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं। बीच में कुछ छोटी एक आध रिवर आ जाती तो हम लोग उसको डिस्कस कर लेंगे। अब इसको आप लोग, अ, बेसिकली ये मैप सीक्वेंस याद करने के लिए बेहतर है अगर इसको हम चार पांच बार रफली बना के, अ, बना लेंगे कॉपी में, तो हमको ये पूरी नदियों का उत्तर से दक्षिण और दक्षिण से उत्तर सीक्वेंस याद हो जाएगा, क्योंकि सीक्वेंस पूछना।
सर Mahi Mahi के ऊपर में कौन सी है?
हाँ जी, Sabarmati,
Sabarmati है Mahi के ऊपर।
Sabarmati, ये Sabarmati है, मैं बता रहा हूँ, ये Sabarmati है, ये Sabarmati है, ये Mahi है, इसके ऊपर ये वेस्ट बनास है, और वेस्ट बनास के ऊपर ये लूनी।
वेस्ट बनास है। सर जो दमन गंगा है ये कहाँ पे बहती है? महाराष्ट्र में।
दमन गंगा आपका, हाँ दमन गंगा, आ, महाराष्ट्र से होती हुई आती है, ठीक है।
Okay sir.
अभी हम लोग बात करेंगे दमन गंगा की। महाराष्ट्र और Gujarat में इसका जो है आज का बेसिन है, फ्लो करती है, ठीक है। नासिक से निकलती है दमन गंगा आपकी,
Okay sir.
ठीक।
सर जैसे ये अ, इतनी इम्पोर्टेंट नदियां सर आपने बताई हैं अ, सर ऐसा लगता है आयोग को बीट करना बहुत मुश्किल है सर।
हाँ
जितना याद है जितना पता है उसको ही याद करना तो पहले मुश्किल होता है। फिर सर जैसे आपने बोला ना कि हजारों नदियां कोई बीच से उठा के जैसे इनमें से कोई चार नदी दिया तीन तो इसमें से जितनी पता है एक कोई ऐसे बीच में दे दिया।
देखिए यहाँ पर मैं, मैं, मैं अगर आपको बताऊं तो ये शरावती और नेत्रावती के बीच में ही कम से कम चार से पांच नदियां और हैं,
यस सर।
ठीक है।
तो सर जैसे अब उठा के कोई एक बीच में दे दिया जो हम लोगों ने नहीं पढ़ी है सर फिर वो कंफ्यूजन की कौन सी।
हाँ देखिए देखिए देखिए, मैं, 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 मैं आपको बताऊं, हर एग्जाम का एक दायरा होता है, ठीक है। इस दायरे के बाहर से एक या दो सवाल तो आने की आप उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन अधिकतर सवालों का कंसंट्रेशन यहीं से होगा, ठीक है।
Yes sir.
और हजारों नदियां हैं, लेकिन आयोग भी जानता है कि इन हजारों नदियों में हर एक का नाम और हर एक के बारे में जानकारी रखना एक सामान्य आदमी के बस की बात नहीं है। तो इसको ध्यान में रखते हुए वो इन्हीं नदियों में से पूछता है। शायद ही कभी कोई ऐसी नदी वो पूछे जो इनके अलावा हो,
Yes sir.
ठीक है। तो ये हमारे पास नदियां हैं, इनमें भी मैंने कुछ आपको एक्स्ट्रा बताया, जैसे दमन गंगा मैंने आपको बता दी, ये पूछी जा सकती है, ठीक है। वेस्ट बनास आपको मैंने एक्स्ट्रा बता दी। तो हम लोग वैसे भी थोड़ा सा एक आध नदी आयोग के परव्यू से आगे ही निकल के पढ़ रहे हैं कि अगर पूछेगा तो कैसे पूछेगा, है ना।
तो आप लोग बिल्कुल ध्यान रखिए, जितना पढ़ रहे हैं ये मोर मतलब आयोग से आप एक कदम आगे चल रहे हैं। अब आयोग अगर फाउल खेलना चाहेगा तो फिर वो खेल ले, है ना।
सर पेरियार के बाद कौन सी नदी लिखी है?
पेरियार के बाद मुवत्तु पूजा, मुवत्तु पूजा। हम लोग जब कोस्ट पढ़ रहे थे तो मैंने इसके बारे में बताया था।
हाँ सर, आपने बहुत अच्छे से बताया था इसको।
मुवत्तु, इनमें से कई कई सारी नदियां हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, जैसे Sabarmati, Mahi, नर्मदा, तापी वगैरह तो हम लोग पढ़ चुके हैं जब कोस्ट पढ़ रहे थे, है ना।
जी।
तो आप लोग इसको बना लें, फिर हम लोग शुरुआत करते हैं।
यस सर।
लूनी और Sabarmati तो हम लोग पहले कई बार पढ़ चुके हैं, तो वहां से शुरुआत नहीं करेंगे, हम लोग शुरुआत करते हैं Sabarmati से। ठीक है, Sabarmati का तो वैसे भी हमारे देश में बहुत बड़ा योगदान है। Sabarmati का क्या योगदान है, चलिए बात करेंगे अभी।
सर नमक कानून
गांधी सर वहाँ पे हेलो।
सर मांडवी नदी का दूसरा नाम क्या है?
मांडवी नदी के दूसरा नाम है महादाई। महादाई। प्रवीणेश जी कुछ पूछ रहे थे, आपकी आवाज चली गई थी बीच में।
नहीं सर, ये हम दमन गंगा पूछ रहे थे और आप कह रहे थे Sabarmati, तो हमने कहा Sabarmati आप फ्रॉम दांडी यात्रा वगैरह ये सब ये फेमस है सर।
हाँ जी, हाँ हाँ बिल्कुल।
हाँ, और अभी जो स्वर्णिम सर जो योजना चल रही है पचहत्तर सप्ताह पहले तो यहीं से स्टार्ट हुई थी ना।
हम्म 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 हम्म।
अहमदाबाद अहमदाबाद से गांधी जी ने स्टार्ट किया था, वो सॉरी प्रधानमंत्री जी ने स्टार्ट किया
कौन सी योजना है, नाम बताइए।
स्वर्णिम योजना। फिर पचहत्तर सप्ताह पहले आजादी के पचहत्तर वर्ष पूरे पर स्वर्णिम अमृत महोत्सव
सर अम-
हाँ
योजना नहीं चल रही?
अमृत महोत्सव अम, अमृत महोत्सव
हाँ बिल्कुल सही नाम है, अमृत
हाँ सर।
अमृत महोत्सव।
महोत्सव।
अच्छा सर।
ठीक है, तो आ, शुरू करें आगे हम लोग।
जी सर। जी सर।
ठीक है, चलिए पहला अब हमारे पास है Sabarmati. Sabarmati आपको दिख रहा है कहाँ पर है और कहाँ पर गिर रही है, और हम लोग ने थोड़ा सा देखा भी था इसको कि Sabarmati कहाँ से निकलती है। Sabarmati कहाँ से निकलती है, किस पर्वत से निकलती है?
अरावली।
ठीक है, बिल्कुल सही। तो Sabarmati जो है वो निकलती है आपके अरावली पर्वतमाला से। ठीक है, Sabarmati निकलती है अरावली से निकलती है, और किस राज्य में निकलती है ये? राजस्थान।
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 राजस्थान में एक बड़ा मशहूर शहर है उदयपुर।
जी सर।
उदयपुर से नहीं, लेकिन उदयपुर के पास से ये निकलती है।
हाँ, मेवाड़ के पास है सर।
हाँ, ये मेवाड़ का ही भाग है उदयपुर। ठीक है, मेवाड़ का ही भाग है उदयपुर।
अच्छा सर।
आ, राणा सांगा वगैरह की राजधानी तो उदयपुर ही थी ना। मेवाड़ की राजधानी कौन सी थी? यही तो थी, राणा उदय सिंह। तो ये राजस्थान के में से निकलती है, उदयपुर के पास से अरावली पहाड़ी से निकलती है। इसका जो बहाव का क्षेत्र है वो है आपका राजस्थान और Gujarat. राजस्थान से निकलती है, राजस्थान से होती हुई आती है और Gujarat में ये एंटर करती है और Gujarat में जाके ये खंभात की खाड़ी में गिर जाती है। तो ड्रेन्स इन खंभात की खाड़ी, Gulf of Khambat, Khambat की खाड़ी में ये गिर जाती हैं। इस पे जो इंपॉर्टेंट सिटी सिचुएटेड है वो एक तो सिचुएटेड है, आपको पता ही है कौन सी, अहमदाबाद है ना, और दूसरा हमारे पास गांधीनगर।
जी सर।
गांधीनगर जहां पर गांधी जी का जन्म हुआ था, है ना।
जी सर।
अच्छा,
गलत है। पोरबंदर में जन्म हुआ था ना?
हाँ ठीक है, गांधीनगर में जन्म नहीं हुआ था, कहाँ पर हुआ था?
राजधानी
पोरबंदर में।
पोरबंदर।
ठीक है, तो सुन लिया करिए मैं क्या बोल रहा हूँ। ठीक, तो अहमदाबाद और गांधीनगर इसी पर सिचुएटेड हैं। एक बात और ध्यान रखिए, अहमदाबाद में ही आपका Sabarmati के तट पर है Sabarmati आश्रम, है ना। Sabarmati आश्रम है इसी Sabarmati नदी के तट पर, जो कि ग-, भारत में गांधी जी का पहला आश्रम था। गांधी जी का पहला आश्रम था भारत में। ठीक है, Sabarmati आश्रम इसी नदी के तट पर है और ये भारत में गांधी जी का पहला आश्रम था। Sabarmati आश्रम को ही सत्याग्रह आश्रम के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और Sabarmati आश्रम का ही दूसरा नाम है, थोड़ा सा कम पॉपुलर, हरिजन आश्रम। ठीक, तो सत्याग्रह आश्रम बोले, हरिजन आश्रम बोले या Sabarmati आश्रम बोले, सब एक ही जगह के नाम है और वो है Sabarmati आश्रम। Sabarmati आश्रम थोड़ा मॉडर्न हिस्ट्री का कंटेक्स्ट आगे आ जाता है। 1915 में गांधी जी ने इसकी स्थापना की थी।
ठीक है, और Sabarmati आश्रम से ही उन्होंने दांडी यात्रा की शुरुआत की थी। दांडी यात्रा की कब हुई थी? उन्नीस सौ उन्नीस सौ तीस में दांडी यात्रा हुई थी।
बारह मार्च उन्नीस सौ तीस।
नमक सत्याग्रह के नाम से जानते हैं इसको, नमक कानून के विरोध में की गई थी। और एक इंपॉर्टेंट सवाल मॉडर्न हिस्ट्री का यहाँ से आ जाता है। ठीक, Sabarmati आश्रम से जब उन्होंने दांडी यात्रा शुरू करी तो उसके बाद गांधी जी ने प्रण लिया था कि मैं जब तक भारत को आजादी नहीं मिलेगी वापस Sabarmati आश्रम नहीं आऊंगा। और 1930 में जब दांडी यात्रा के समय उन्होंने इसको छोड़ा तो उसके बाद वो कभी भी लौट के Sabarmati आश्रम नहीं गए। Sabarmati आश्रम के बाद वो जाते हैं वर्धा में। वर्धा में सेवाग्राम आश्रम है, सेवाग्राम आश्रम में वो रहना शुरू कर देते हैं। फिर भारत को आजादी मिलती है, लेकिन उसके पहले कि वो Sabarmati आश्रम वापस जा सके उनकी हत्या कर दी जाती है। और जब 1930 में Sabarmati आश्रम छोड़ा तो उसके बाद वो कभी भी लौट के Sabarmati आश्रम नहीं जा पाए। ठीक है, तो ये जो Sabarmati आश्रम है ये आपका इसी Sabarmati नद के नदी के तट पर आपका सिचुएटेड है अहमदाबाद में। ठीक है, तो ये थी आपकी Sabarmati नदी, इतना ही इसमें ध्यान रखना है। Sabarmati नदी के बाद आपकी जो अगली है वो है आपकी Mahi. इसको मैं साफ कर दे रहा हूं, इधर जो लिखा है Mahi. Sabarmati के बाद Mahi है। Mahi भी आपका खंबात की खाड़ी में ही गिरती है और इसका जो ओरिजिन होता है, Mahi नदी का जो ओरिजिन होता है वो होता है विंध्य से, विंध्य पर्वत से होता है मध्य प्रदेश में, और ये मध्य प्रदेश से निकलती है और मध्य प्रदेश के बाद ये राजस्थान में एंटर करती है।
विद
राजस्थान में एंटर करने के बाद फिर ये Gujarat में चली जाती है। ये ध्यान रखिए कि एग्जाम में पूछता है कि ये नदी कौन से राज्य में नहीं बहती है, ये भी पूछ लेता है एग्जाम में कभी कभार, या कौन से राज्य में बहती ये भी पूछ लेता है, तो इसको भी जरा ध्यान रखिए कोर्स को। मध्य प्रदेश से निकलती है, राजस्थान जाती है और राजस्थान में जाने के बाद ये Gujarat में एंटर करती है और Gujarat में ही ये गिर जाती है कच्छ की खाड़ी में, सॉरी खंबात की खाड़ी में। तो देखिए ये खंबात की खाड़ी में ही गिर रही है, तो drains in Gulf of Khambhat, ठीक, Gulf of Khambat में ये गिर जाती है। ठीक है, <clears throat> Mahi नदी पर एक डैम है, Mahi नदी पर एक डैम है जिसका नाम है बांसवाड़ा डैम।
बांसवाड़ा डैम है। इसी का एक दूसरा नाम और है Mahi बजाज डैम। इसी का नाम है Mahi बजाज डैम। ठीक है, Mahi बजाज में बजाज जो नाम है वो नाम आया है जमनालाल बजाज के नाम से। तो जमनालाल बजाज के नाम पर इन्होंने इसका नाम रखा है। और जमनालाल बजाज कौन थे? फ्रीडम फाइटर थे जो गांधी जी के साथ थे। गांधी जी का पांचवा बेटा इनको कहा जाता है। ठीक है, एक बार एग्जाम में पूछा था पांचवा बेटा गांधी जी का कौन माना जाता है, तो जमनालाल बजाज को गांधी जी का पांचवा बेटा, उनके खुद के चार बेटे थे और पांचवा बेटा कौन हो गया? जमनालाल बजाज को कहा जाता है। और यही बजाज जमनालाल बजाज है जिन्होंने बजाज ग्रुप की स्थापना की थी। ठीक है, बजाज मोटर्स, बजाज इलेक्ट्रिकल्स, उसकी स्थापना इन्हीं जमनालाल बजाज ने की थी। ठीक, और इन्हीं जमनालाल बजाज ने ध्यान रखिएगा कि वर्धा में जो सेवाग्राम आश्रम है उसकी 300 एकड़ जमीन इन्हीं ने गांधी जी को दी थी। तो सेवाग्राम आश्रम किसने दिया था गांधी जी को? सेवाग्राम आश्रम जमनालाल बजाज ने ही गांधी जी को दिया था। दूसरी सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछी जाने वाली बात है कि Mahi नदी, Mahi नदी जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या हिंदी में बोलें कर्क रेखा को दो बार काटती है। ठीक है, और ये कहां पर काटती है? राजस्थान में काटती है। ठीक, कर्क रेखा यूं जा रही है, पहले वो ऐसे जाती है और फिर यूं चली जाती है नीचे से। ठीक है, ये वाला हिस्सा तो राजस्थान में है।